देखो यार ये हंड्रेड परसेंट सच है कि emiway का करियर सिर्फ और सिर्फ डिस की वजह से चल रहा है।
अच्छा।
देखो ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसी वो ऑडियंस कहती है जो ऑडियंस emiway को पसंद नहीं करती या फिर जिन ऑडियंस को emiway के गाने पसंद नहीं आते। देखो इस बात में कितनी सच्चाई है, हम पूरा प्रॉपर स्टार्ट करने वाले हैं emiway के करियर की स्टार्टिंग से लेके अभी तक पे, तो वीडियो काफी ज्यादा मजेदार एंड इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो भले ही तुम emiway के फैन हो या फिर krsna के फैन या फिर किसी और रैपर के फैन हो, ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड मजेदार होने वाली है, तो एंड तक देखना क्योंकि इस पूरी वीडियो के अंदर में emiway की पूरी पोल खुलने वाली है। तो इस वीडियो के अंदर में ना हम emiway के प्रोफेशनल करियर के ऊपर पे बात करने वाले हैं, ठीक है। emiway के पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा था हम उसके ऊपर पे बिल्कुल ही बात नहीं करेंगे। एक तरफ की ऑडियंस का कहना है कि emiway की ग्रोथ हुई है जब emiway ने डिस करा था रफ्तार को, एंड emiway का करियर तभी बना था जब रफ्तार ने उसे रिप्लाई कर दिया था। देखो ये बात हर किसी को पता है कि अगर डिस बैटल्स होती हैं या फिर डिस ट्रैक्स आते हैं रैपर्स की तरफ में, तो कहीं ना कहीं जो ऑडियंस है ना वो बहुत ज़्यादा इंगेज होती है इन चीज़ों की तरफ में, भले ही वो हिप हॉप ऑडियंस हो या फिर नहीं हो, क्योंकि यार बिग बॉस वाला देश है, हर किसी को कंट्रोवर्सी लड़ाई देखने में मजा आता है। देखो यार यहाँ पे ये नो डाउट ये कोई क्वेश्चन ही नहीं बनता कि emiway की ग्रोथ हुई थी उस टाइम पे, क्योंकि देखो अगर कोई भी रैपर किसी को डिस करता है ना तो उस टाइम पर उसकी इंगेजमेंट बढ़ जाती है, उसके पास पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तरफ की ऑडियंस होती है एंड नो डाउट उसके सब्सक्राइबर से लेके उसकी ऑडियंस बढ़ती है। देखो यहाँ पे हमने बात करी कि emiway ने डिस करा रफ्तार को, लेकिन देखो डिस करने के पीछे emiway के कुछ रीजंस थे, ठीक है। अगर रीजंस की वजह से कोई एक दूसरे को डिस कर रहा है तो देखो यार ये सेंस बनाता है। देखो अगर तुम अपने करियर की स्टार्टिंग में किसी बड़े रैपर को छेड़ रहे हो या फिर पंगा ले रहे हो, डिस कर रहे हो, तो उस टाइम पे नो डाउट तुम लोग को हेट मिलने वाली है, क्योंकि तुम बिना मतलब के कर रहे हो ये सब चीजें, ठीक है। एंड वही अगर तुम किसी रीजन की वजह से सामने वाले को डिस करो तो नो डाउट उस टाइम पे तुम्हें सपोर्ट भी मिलेगा ऑडियंस। एक तरफ की ऑडियंस का कहना था कि emiway ने डिस करके रफ्तार को अपना करियर बनाया, एंड वही दूसरी तरफ ऑडियंस थी जो कि emiway को सपोर्ट कर रही थी कि यार नहीं emiway का प्रॉब्लम्स थी रफ्तार के साथ एंड रफ्तार को डिस करा emiway ने, तो यहाँ पे कोई गलत नहीं है, एंड इस वजह से वो ऑडियंस उसे सपोर्ट भी कर रही थी। यहीं पे दोनों तरफ की ऑडियंस थी एंड देखो यही सेम चीज अभी चलती हुई आ रही थी। लेकिन अभी क्या हुआ तो कुछ टाइम पहले लोगों का कहना था, ऑडियंस का कहना था कि यार emiway का जो ग्राफ है ना वो डाउन जा रहा है, मतलब emiway के व्यूज कम हो रहे हैं यूट्यूब के ऊपर पे, स्ट्रीम्स भी कम हो रहे हैं। इवन यार इस चीज़ के ऊपर पे काफ़ी सारे यूट्यूबर्स कंटेंट क्रिएटर्स ने वीडियो भी बनाई थी कि क्या रीज़न है जिस वजह से emiway अपना डाउनफॉल फेस कर रहा है अभी के टाइम पे, आज से कुछ टाइम पहले। बट उस टाइम पे फिर क्या हुआ कि emiway की तरफ से हमें एक डिस ट्रैक देखने को मिला krsna के लिए, जो कि यार मतलब किसी को भी भरोसा नहीं था कि ऐसा होगा। देखो उस टाइम पे दोबारा से ऑडियंस एक्टिव हो गई एंड ऑडियंस ने कहना स्टार्ट कर दिया कि देखो emiway की एल्बम आने वाली है एंड अभी emiway डाउनफॉल फेस कर रहा था, emiway ने डिस कर दिया krsna को, क्योंकि देखो यार एक टाइम पे krsna emiway को डिस कर रहा था रिप्लाई के लिए, एंड जब आज की डेट में krsna की एक पहचान बन गई तो खुद emiway उसे डिस कर रहा है, जो कि एक टाइम पे emiway बिल्कुल भाव नहीं दे रहा था krsna को। देखो इन चीज़ों में कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है, ये हर बंदे के अपने पर्सपेक्टिव के ऊपर डिपेंड करता है, तो तुम अपने पर्सपेक्टिव्स कमेंट करके बता सकते हो इस चीज के ऊपर। एंड देखो उस टाइम पे emiway की एल्बम आई थी एंड लोगों ने कहा था कि एल्बम की हाइप बनाने के लिए एक डिस कर रहा है krsna को, क्योंकि यार एक टाइम पे जब krsna डिस निकाल रहा था emiway के लिए तो उस टाइम पे यार बिल्कुल इग्नोर कर रहा था, या फिर अगर emiway कर भी रहा था तो सबलिमिनल शॉट्स दे रहा था krsna के ऊपर पे अपने ट्रैक्स में, लेकिन प्रॉपर कभी भी रिप्लाई नहीं दिया। अब देखो यार जब डिस ट्रैक्स निकलते हैं तो देखो डाउनफॉल चल रहा हो कि कितने ही तुम अपने करियर के पीक पे हो, व्यूज़ और सब्सक्राइबर्स तो तुम लोग को मिलती है, एंगेजमेंट मिलती है। देखो जो ऑडियंस कहती है कि emiway ने अपने करियर की स्टार्टिंग डिस ट्रैक से करी है या फिर डिस करके फेमस हुआ है, तो देखो डिस करके और भी बहुत सारे रैपर फेमस हुए थे, लेकिन आज की डेट में उन्हें कोई नहीं जानता, ठीक है। एंड वो आज की डेट में डाउनफॉल फेस कर रहे हैं अपना। बट emiway इतने लॉन्ग टाइम तक बना हुआ है। एंड देखो आज की डेट में भी emiway काफ़ी अच्छा कर रहा है हिप हॉप में। एंड यही सेम चीज़ krsna के साथ भी है कि लोग कहते हैं यार krsna ने अपने करियर की स्टार्टिंग emiway को डिस करके करी है, डिस ट्रैक्स निकाल के करा है, सबलिमिनल शॉट्स लेता तब krsna चलता है। तो देखो अगर सिर्फ और सिर्फ सबलिमिनल शॉट्स या डिस करके krsna चल रहा होता या फिर emiway diss करके फेमस हुआ होता तो ना ही आज की डेट में emiway इतने टाइम तक गेम में होता और ना ही krsna होता। देखो डिस ट्रैक्स वगैरह तुम लोग को थोड़ा सा पुश कर सकता है तुम्हारे करियर में, कभी भी वो लंबे समय तक के लिए तुम्हारे साथ नहीं रहने वाला। देखो यार थोड़े टाइम के लिए बूम करके या फिर थोड़े टाइम में ट्रेंडिंग में आके कुछ नहीं होता, क्योंकि यार ट्रेंड आते हैं ट्रेंड जाते हैं, हर महीने नया ट्रेंड आता है, हर महीने नया ट्रेंड जाता है। तो देखो अगर तुम्हें लंबे टाइम तक बने रहना है या फिर जो आर्टिस्ट आज की डेट में लंबे टाइम तक बने हैं, भले ही उन्होंने स्टार्टिंग में डिस वगैरह करे हैं, लेकिन उनके पास टैलेंट था जिस वजह से आज krsna भाई krsna भाई है, emiway भी आज की डेट में emiway जितना बड़ा नाम बना है, krsna का नाम बना है या फिर और भी रैपर्स का बना हुआ है, तो टैलेंट था जिस वजह से हुआ। एंड तुम्हें ऐसा बोलना कि यार सिर्फ और सिर्फ डिस की वजह से ये लोग इतने फेमस हुए हैं, चाहे वो krsna के केस में हो या फिर emiway के केस में हो, वो उतना सेंस नहीं बनाता। बाकी देखो यार मेरे को पता है तुम में से 90% ऑडियंस मेरे ओपिनियन से डिसएग्री करने वाली है, तो कमेंट करके जरूर से अपने ओपिनियंस बताओ, मेरे को सही कर सकते हो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स करके, अपने ओपिनियंस करके, अपने पॉइंट ऑफ व्यूज कमेंट करके बताओ। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, हाँ उसी के साथ ही कंसिस्टेंट हो भाई चैनल के ऊपर पे तो सब्सक्राइब भी कर लो इसी बात पे। में मिल जाएगी तुम्हें मेरे Instagram की लिंक, तुम वहाँ पे आकर मेरे से बात कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you for watching.